अब दिख्वा रहे हैं यह डीसी फैन है होमेड फैन यह डीसी कूलर और सॉरी यह मैंने बनाया है बहुत चोटी साइस का है आप दिख्वा रहे है यह अमारे भाई की दुकान में काउंटर में रखा हुआ है तो यह डीसी है पूरा इसमें जो दो बैटरी हमने यूज किये यह जो है यह बारा वॉल्ट साड़े साथ एम्पिर की यूपिस वाली बैटरी है प्लस एक है लीथियम आयन बैटरी 24 वॉल्ट 20 एम्पिर की जो पंखा चल रहा है फैन आगे उलर में यह 24 वॉल्ट की बैटरी से ऑपरेट हो रहा है और जो पानी वाला पंप है वह बारा बारा वॉल्ट से ऑपरेट होने वाला तो इसलिए पंखा उसके लिए यूपिस वाली बारा वॉल्ट साड़े साथ एम्पिर की बैटरी दखी है प्लस जो पंखा आगे लगा है वह 24 वॉल्ट वाला वो बारा और 24 से दोनों से ऑपरेट होता है तो मैंने जो यह पंखा मगर यह मैंने अमर्जंसी के लिए बैटरी के लिए बनाया है जो लाइट वगरा नहीं रहती है उसके लिए ताकि लाइट बनने में भी इसको करीबन यह 24 वॉल्ट भी 10 अम्पिर की लीठे माइन बैटरी से हमें यूज कर रहा हूं तो यह पंखा जो है यह करीबन 7 गंट यह 24 वॉल्ट 10 अम्पिर की बैटरी से 7 गंटे कंटीन्यू यह फैन चल जाता है बाकी आप देख पार यह अपने प्लक निकाल दिया इसका कनेक्टर निकाल दिया तो यह हमारा पंखा बंद हो गया अभी इसकी 12 वॉल्ट की बैटरी से इसका कनेक्टर निकालेंगे तो पा अपने यूज के लिए इसको भी मैं कुछ दिन बाद इसको मैं सोलर पैनल से डारेक्ट भी इसको मैं बनाने का सोच रहा हूं ताकि दूपैर को दूप में इसको सोलर पैनल से यूज किया जाए और रात को जो है वो बैटरी से यूज किया जाए तो यह था मेरा कूलर इसक थे कि बस Queen के पास जो इसकी बाडि बनाते हैं उनके पास रखी हुई थी काफी इस समय से आपको पाता ही ए इंहें चमप क्या जो पानी का पंप होता है वो मैंने Amazon से order किया था बाकी लीठियम बैटी में बनाई थी आपको पता ही है मेरा लीठियम बैटी काम है